Hello friends, welcome to stock market tricks. ये मेरी दूसरी वीडियो है आज की और हम लोग option chain analysis से nifty के जो SUPPORT और RESISTANCE है उसको फाइंड करने की कोशिश करेंगे। अब देखिए आपने यहाँ पे nifty जो हमारी बंद हुई है 9293.50 के आसपास। तो अगर हम यहाँ पे जाएँ nifty की option CHAIN में तो ये वाला जो रेंज हमारा है नाइन टू फाइव ज़ीरो से लेकर नाइन थ्री डबल ज़ीरो के आसपास, तो यहीं पे हमारी nifty जो है क्लोज हुई है, ठीक है। तो ये रेंज हो गया nifty का हमारा। तो अब हम ये देखने की कोशिश करेंगे कि कहाँ पे सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट है, कहाँ पे लोग सबसे ज़्यादा अपनी पोजीशन लेके बैठे हुए हैं और आज जो है मार्केट में कहाँ पे लोगों ने अपना पोजीशन ऐड किया है। तो जो कॉल साइड होता है, ये जो कॉल साइड है ये होता है आ, किसी भी स्टॉक या फिर इंडाइसेस का रेजिस्टेंस फाइंड करने के लिए कि वहाँ से मार्केट जाएगी और नीचे हो सकती है, गिरेगी। और पुट क्या होता है? पुट होता है कि पुट, पुट में SUPPORT हम लोग तलाशने की कोशिश करते हैं। तो ये जो ओपन इंटरेस्ट की बात हो रही है ये हो रही है कॉल को सेल करने की, ठीक है, कॉल को सेल करने की बात हो रही है और पुट को सेल करने की बात। तो कॉल को सेल करने का मतलब ये है कि मार्केट कहाँ पे जाएगी, मार्केट नीचे जाएगी। और पुट को सेल करने की बात तो मार्केट कहाँ पे जाएगी, मार्केट ऊपर जाएगी। तो अब हम देखते हैं कि जो सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट है वो nifty में कहाँ पे बिल्ड हो रहा है। तो अगर हम देखें, अब देखिए दस हज़ार जो स्ट्राइक प्राइस है हमारा, यहाँ पे nifty सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट लेके बैठा हुआ है और यहाँ पे लोग भी जो है सबसे ज़्यादा ऐड हुए हैं fourteen lakhs eighty seven thousand seven seventy five. तो ये जो सबसे बड़ा एक रेजिस्टेंस nifty का है। उसके बाद कहाँ पे है, अगर हम जाएं तो हमें ये मिल रहा है one six sixteen lakh, sixteen lakh यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट है। और ओपन इंटरेस्ट जो है चेंज इन, आज जो लोग ऐड हुए हैं वो है नौ लाख चौरासी हज़ार नौ सौ पचहत्तर, ठीक है। तो ये तो पहला हो गया हमारा रेजिस्टेंस, क्योंकि सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट हमारा यहाँ पे है। फिर यहाँ पे नाइन एट डबल ज़ीरो के आसपास है, लेकिन हमें फाइंड करना है कल के लिए, ठीक है। तो उसके बाद अगर हम देखते हैं तो नाइन सिक्स डबल ज़ीरो वाला एक लेवल है, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। ये देखिए यहाँ पे नाइन सिक्स डबल ज़ीरो वाला लेवल पे दस लाख आपको लोग दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे बैठे हुए, और नौ लाख चालीस हज़ार लोग यहाँ पे ऐड हुए हैं। और फिर अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे पंचानवे सौ के आसपास, नाइन फाइव डबल ज़ीरो के आसपास जो है सबसे इमीडिएट वाला जो एक हर्डल हमारा बन रहा है वो है नाइन फाइव डबल ज़ीरो के आसपास सबसे अच्छा खासा रेजिस्टेंस यहाँ पे बिल्ड हुआ है। और आज जो लोग ऐड हुए हैं ग्यारह लाख चौहत्तर हज़ार नौ सौ पचास लोग यहाँ पे ऐड हुए हैं। तो सबसे जो हर्डल नियर वाला हो गया नाइन फाइव डबल ज़ीरो के आसपास। और उसके बाद भी अगर हम लोग बात करें तो ये देखिए नाइन फोर डबल ज़ीरो के आसपास जो हमारा ये हर्डल बन रहा है, सात लाख चार हज़ार आठ सौ पचास लोग यहाँ पे ऐड हुए हैं और ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे सात लाख पचहत्तर हज़ार पाँच सौ पचहत्तर है, ठीक है। तो और यहाँ पे जो लोग ऐड हुए हैं नाइन थ्री डबल ज़ीरो के आसपास पाँच लाख तेरह, मतलब कॉल साइड में आपको जो रेजिस्टेंस है आपको यहाँ पे कौन कौन से देखने को मिल रहे हैं, ये इमीडिएट वाला नाइन फोर डबल ज़ीरो, देन उसके बाद nine five double zero, then उसके बाद यहाँ पे भी दस लाख लोग हैं ओपन इंटरेस्ट में नाइन सिक्स डबल ज़ीरो। तो इस तरीके से जो है रेजिस्टेंस दिख रहा है। लेकिन इमीडिएट की अगर हम बात करें तो पहला जो इमीडिएट हमारा है वो हमारा है नाइन फोर डबल ज़ीरो, यहाँ पे देख लीजिए नाइन फोर डबल ज़ीरो के आसपास जो हमारा इमीडिएट रेजिस्टेंस है। और मैंने एक पिछली वाली वीडियो में भी बताया है आपको कि इसी के आसपास जो हमारा एक लाइक रेजिस्टेंस आ रहा है और कल के जो मैंने टारगेट्स भी बताए हैं कि इसके आसपास मार्केट अगर SPORT लेती है तो जा सकती है। अब इमीडिएट हम लोग SPORT की बात करते हैं तो देख लीजिए आप यहाँ पे कि नाइन थ्री डबल ज़ीरो वाला जो एक यहाँ पे चेंज इन ओपन इंटरेस्ट है, एक लाख इकसठ हज़ार लोग यहाँ पे ऐड हुए हैं और जो ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे है सात लाख सत्ताईस हज़ार है। उसके बाद जो, जो दूसरा वाला जो एक हर्डल हमें दिखाई दे रहा है वो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है नाइन टू डबल ज़ीरो के आसपास सात लाख उनतीस हज़ार लोग यहाँ पे पुट को सेल करके बैठे हुए हैं यहाँ पे, मतलब वो लोग ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि मार्केट को हम लोग ऊपर लेके जाएंगे। लेकिन आप देख लीजिए इस जो option chain data से हमें ये पता चल रहा है कि मार्केट में कोई भी एक अच्छा खासा बढ़िया एक SPORT जो हमें है यहाँ पे दिखता हुआ नज़र नहीं आ रहा है, यहाँ पे दिखता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। तो सबसे अच्छा एक SPORT की अगर हम बात करते हैं तो नौ हज़ार के आसपास आप देखिए यहाँ पे ग्यारह लाख कॉन्ट्रैक्ट जो है यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे है ग्यारह लाख सत्तासी हज़ार छः सौ पच्चीस और चेंज इन ओपन इंटरेस्ट भी यहाँ पे four lakhs twenty seven thousand seven twenty five है। तो इस डेटा से हमें ये पता चल रहा है कि nifty अगर नाइन थ्री डबल ज़ीरो वाला लेवल सस्टेन नहीं करेगा तो उसका पहला जो एक हर्डल रहेगा नाइन टू डबल ज़ीरो के आसपास, देन उसके बाद इसको भी अगर हम ले लें तो ये नाइन वन डबल ज़ीरो के आसपास, देन उसके बाद नीचे की साइड में सबसे ज़्यादा जो लोग बैठे हैं वो नाइन नौ हज़ार के आसपास बैठे हैं। फिर अगर हम ऊपर के साइड में देखें, ऊपर और अगर जाएं हम तो यहाँ पे आप देखिए सबसे ज़्यादा जो लोग बैठे हैं यहाँ पे पचासी सौ के आसपास, पचासी सौ के आसपास यहाँ पे सबसे अच्छा खासा यहाँ पे SPORT दिख रहा है। तो भैया ये जो डेटा है हमें ये बता रहा है कि जो हर्डल हमारा यहाँ पे इमीडिएट वाला है, एक तो हमारा नाइन फाइव डबल ज़ीरो के आसपास।
चौदह लाख लोग यहाँ पे बैठे हैं और ग्यारह लाख आज ऐड हुआ है। तो लोग ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं इस डेटा से कि मार्केट का जो सेंटिमेंट है निगेटिव साइड में है और नीचे के साइड में हमें सपोर्ट जो है अच्छा खासा कहीं पे राइज होते हुए नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो कल के लिए जो इम्पोर्टेंट लेवल्स मैंने आपको पिछले वाले वीडियो में बताया है वो आप जाके देखिए। और इस डेटा से हमें ये पता चल रहा है कि यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा जो हर्डल है यहाँ पे nifty को लाइक सपोर्ट जो है यहाँ पे कौन दे रहा है, सबसे अच्छा खासा जो सपोर्ट है nifty को, एक तो हमारा 9000 दे रहा है और एक दे रहा है पिचासी सौ दे रहा है सपोर्ट, ठीक है, क्योंकि सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट और ओपन इंटरेस्ट यहीं पे बिल्ड हुए हैं, ठीक है। उसके बाद देख लीजिए यहाँ पे 9000 आपको दिख रहा है, यहाँ पे 9000 हो गए, यहाँ पे पचासी सौ हो गया, और फिर अगर हम बात करें तो भैया ये नाइन टू डबल जीरो के आसपास। तो कल के दिन में जो रेंज हो सकता है मार्केट का, जो मैंने बताया है, ऊपर की साइड में चौरानवे सौ हो सकता है और नीचे के साइड में ये जो लेवल है नाइन टू डबल जीरो के आसपास। अब मार्केट इतनी ज़्यादा वोलेटाइल है तो आप देख लीजिए एक एक दिन में वो 300-400 मूव कर रही है पॉइंट, तो ये तो उसके लिए आम बात हो गई, सिंपल सी चीज़ हो गई कि इतना वो कर सकता है। अब कल के दिन में देखिए मार्केट कहाँ पे ओपन होती है, क्या चीज़ें होती है। तो अगर मार्केट थोड़े बहुत गैप अप या फिर गैप डाउन होती है ओपन, तो आपको थोड़ा सा सस्टेन होने के लिए मार्केट को छोड़ना पड़ेगा, वेट होने के लिए कम से कम 10 बजे तक या फिर साढ़े दस तक। देन उसके बाद आप लोग पोजीशन अपनी बनाइए और चीज़ों को समझिए, देखिए क्या हो रही है, ठीक है। और आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से भी ज्वाइन हो सकते हैं, जो कि डिस्क्रिप्शन में लिंक है इस वीडियो के, आप जाके उसको ज्वाइन कर लीजिए। और आ, हम लोग भी सीखते ही हैं मार्केट से, आप लोग भी सीखिए आके, हम लोग डिस्कशन करते हैं किसी भी टॉपिक पे, कोई अगर कंसर्न रहता है उसका भी हम लोग सॉल्यूशन निकालते हैं। तो आ, ऐसे ही देखते रहिए वीडियो और फिर सीखते रहिए, ठीक है गाइस। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दूसरे टॉपिक के साथ।